स्टूडेंट्स उम्मीद करता हूँ you are all good doing well. जैसा कि आपका एग्ज़ाम जो है ट्वेंटी सेवन्थ को है इंग्लिश Literature का, Language and Literature. ओके, तो कुछ पोर्शन डिस्कस कर लेते हैं, जैसे ग्रामर में आपका क्या आएगा। uh, तो पहले ही से हमने डिस्कस ऑलरेडी कर चुके हैं, क्लास में पढ़ा है हमने, ठीक है, और सिलेबस भी हमने डिस्कस किया है, लेकिन फिर से बात बता रहा हूँ रिपीट करने के लिए। टेंसेज हैं आपके, ओके, मॉडल्स हैं आपके, सब्जेक्ट वर्ब कॉन्कॉर्ड और रिपोर्टेड स्पीच, ठीक है। टेंसेज आपको पता है, मॉडल्स देखिए, मॉडल्स में कभी ना बहुत मोस्ट अप्रोप्रिएट लगाना पड़ता है, मोस्ट अप्रोप्रिएट, ठीक है। बड़ी दिमाग से सोच समझ के अपने हिसाब से चलना, गलत नहीं कर देना, because this is cash marking. Grammar बिल्कुल कैश है, उधर का मार्क जो ही एक तुम्हारा टेंस ठीक कर लिया तुमने, एकदम से मार्क अलॉट हो गया, ठीक है। इसी तरह सब्जेक्ट वर्ब कॉन्कॉर्ड हमने बहुत सारे रूल पढ़े हैं, नियर अबाउट ट्वेंटी रूल्स पढ़े हैं, अच्छे से देख लेना। रिपोर्टेड स्पीच हमने पढ़े, ठीक है, हर एक सेंटेंस को कैसे इंटरोगेटिव को तुम कैसे चेंज करो, एक्सक्लेमेटरी कैसे चेंज करोगे तुम, कमांड, रिक्वेस्ट, स्टेटमेंट्स, इन सबको तुम कैसे चेंज करते हो, ये भी हमने पढ़ा है, ठीक है। टेंस कैसे चेंज होगा रिपोर्टेड स्पीच में, ये सारे हमने अच्छे से पढ़े हैं और तुम अच्छे से ध्यान से अपने एग्जाम में करोगे। दूसरा पार्ट है हमारा राइटिंग स्किल्स में। राइटिंग स्किल्स में तुम्हें क्या है, तुम्हारा फॉर्मल लेटर है, ठीक है। और फॉर्मल लेटर का हमने ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, बहुत बार अब पढ़ा भी है और आपको अच्छे से पता भी है। सेंडर्स एड्रेस पहले लिखा जाएगा टॉप में लेफ्ट हैंड साइड, ठीक है, एक डैश छोड़ के, एक लाइन छोड़ के दूसरे नंबर पे डेट है, लाइन छोड़ के रिसीवर्स एड्रेस, फिर उसके तुरंत बाद आप सब्जेक्ट लिखोगे, फिर लाइन छोड़ के आप सैल्यूटेशन स्टार्ट कर दोगे। और उसके बाद बॉडी है, बॉडी आपको पता है, आप तीन में हिस्सों में डिवाइड कर देते हैं। आप इसमें इंट्रोडक्टरी, ठीक है, और मिडल पॉइंट जो है आपका वो करोगे और लास्ट पे कंक्लूजन दे दोगे, लेकिन अपने लेटर के हिसाब से, जिस हिसाब से लेटर है उसी हिसाब से बॉडी को डिवाइड कर लोगे। और लास्ट पे आपका कम्प्लीमेंट्री क्लोजर होता है, ये हमने अच्छे से पढ़ लिया है, ठीक है। उसके बाद आपका आता है एनालिटिकल पैराग्राफ, ठीक है। एनालिटिकल पैराग्राफ किस पे मिलेगा आपको, चार्ट दिया होगा या कोई डाटा होगा, आउटलाइन होगी, क्लूज होंगे, टेबल होंगे, तो ये हमने देखा है ऑलरेडी, अच्छे से पढ़ा है हमने, ठीक है। इसमें क्या दिखाना है आपने, एनालिटिकल पैराग्राफ क्या है, ये डिस्क्रिप्टिव राइटिंग है ना, डिस्क्रिप्टिव राइटिंग है, ठीक है। तो ये चीज़ें जो आपको आउटलाइन मिली है, आपको ग्राफ मिला आपको, जैसे हमने ऑलरेडी एग्जाम में बहुत बार हमने किया, पाई चार्ट किया, हमने कुछ आपको यहाँ पे इंफॉर्मेशन दी थी, उसको आपने यूटिलाइज किया, कैसे किया, सबसे पहले आपने फैक्ट्स को जाना, ठीक है, वो अच्छे से किया। और आप दूसरा पॉइंट क्या याद रखोगे, सिंपल एंड एक्यूरेट Language, कि आपकी Language सिंपल होनी चाहिए, कॉम्प्लिकेटेड ना हो, और साथ में Language एक्यूरेट होनी चाहिए, because this is Language paper.
ठीक है, उसके बाद आप क्या डिसाइड डिस्कस करोगे? Mention figures and quantities appropriately जो भी तुम्हें क्वांटिटी दी है, यहाँ फिफ्टीन परसेंट है, यहाँ फोर्टी परसेंट है, ठीक है, उनको तुम ना अप्रोप्रिएटली यूज़ करोगे। खुद से नहीं लिखोगे। अगर ये फॉर एग्ज़ाम्पल ट्रांसपोर्ट और कुछ है बाकी, मान लो एजुकेशन है ये ये लेबर है तो तुमने खुद से ये फोर्टी परसेंट है, तुमने खुद से थर्टी परसेंट नहीं बना देना इसको okay and you can use same tense okay जो टेंस तुम यूज़ करोगे पहले इंट्रोडक्शन में, तुमने प्रेजेंट सिंपल यूज़ किया तो उसी को यूज़ करोगे तुम। तुमने पास्ट यूज़ किया तो पास्ट को, तुमने फ्यूचर यूज़ किया तो फ्यूचर को लेके चलोगे, टेंस चेंज नहीं करोगे। फिर बता देता हूँ एक बार फिर से, इंट्रोडक्शन है, बॉडी है, कंक्लूजन है। इंट्रोडक्शन किस हिसाब से करोगे तुम, ठीक है? अगर तुम्हारा चार्ट आ जाता है तो तुम ऐसे कर सकते हो ना, start the chart, okay, the chart given above, given above describes, आगे तुम शुरू करोगे। <clears throat> अगर तुम्हें टेबल आ जाता है तुम ऐसे कर सकते हो, the table suggests, the table suggests, okay. <clears throat> अगर तुम्हें मान लो कोई लाइन दी, आउटलाइन दी, ठीक है, या ग्राफ दिया, तो आप कह सकते हो the line graph, okay, the line graph shows, क्या बता रहा है वो तुम आगे इसको डिस्कस करोगे, ठीक है। मैं बता रहा हूँ कि तुम अपनी लाइन कैसे स्टार्ट करोगे, ठीक है। अगर तुम्हारा मान लो तुम्हें कोई डाटा दिया हुआ है, you can write like this ना, the data given provides, okay, the data given provides, ठीक है, वो जो भी इंफॉर्मेशन तुम्हें देगा, provides information about about whatever the topic is, okay. अगर तुम्हें कोई पाई चार्ट आ जाता है तो तुम क्या लिखोगे? तुम ऐसे start the pie chart, the pie chart illustrates, okay. इस तरह से तुम अपना ये जो है इंट्रोडक्शन कर सकते हो। कंक्लू बॉडी पता है तुम्हें, तुमने इवेंट्स को रिलेट करना है, ठीक है, जो भी फिगर्स हैं उनको अच्छे से मेंशन करना, फैक्ट्स यूज करने हैं, सिंपल एक्यूरेट Language यूज करनी है, और कंक्लूजन तुम कैसे करोगे, how to conclude it, okay. Conclusion में तुम ना पहले इनको आपस में क्या कर दोगे, एक इनके बीच में एक कोरिलेशन बना लोगे, तब जाके तुम्हारा जो पैराग्राफ है ना, इसके पाँच नंबर तुम्हें मिलेंगे, और बिल्कुल आसान, ठीक है। और कंक्लूजन में तुम ऐसे भी लिख सकते हो लास्ट में, जैसे तुम कह सकते हो ओवरऑल, ओके, सबसिक्वेंटली, कि इसका क्या रहा, ओके, या तुम ऐसे भी यूज इन ऑल, ओके, या आप बोल सकते हो लास्ट पे इन अ नटशेल। तुम जो बताना चाह रहे हो, मैं तुम्हें एक पॉइंट बता रहा हूँ, फ्रेजेस कुछ बता रहा हूँ, तुम कौन से फ्रेजेस यूज कर सकते हो, ठीक है। इन अ नटशेल कि तुम लास्ट पे क्या बताना चाहते हो, ठीक है, या तुम ऐसे भी कह सकते हो लास्ट में फॉर the chart given, वो क्या तुम्हें वो चार्ट तुम्हें क्या बता रहा है वो भी तुम कह सकते हो, ठीक है। इन शॉर्ट भी तुम लिख सकते हो कि इन शॉर्ट में मैं या ये पैराग्राफ क्या मैसेज देना चाहता है, ओके, और तुम देयरफॉर भी यूज़ कर सकते हो। तो बहुत सारे जो तुम्हारे मन में भी बने जो फ्रेजेस वो भी तुम यूज़ कर सकते हो अपने हिसाब से कंक्लूड करने के लिए। तो इजी स्टेप रहेगा और इस तरह से तुम्हें पैराग्राफ के पाँच नंबर मिल जाएँगे। ओवरऑल तुम्हारा ग्रामर जो है ट्वेंटी मार्क्स का है। एक बार फिर से मैं रिपीट कर देता हूँ, ग्रामर में टेंसेस हैं, मॉडल्स हैं, सब्जेक्ट वर्ब कॉन्कॉर्ड है, रिपोर्टेड स्पीच है, राइटिंग स्किल में तुम्हारा फॉर्मल लेटर राइटिंग है और तुम्हारा एनालिटिकल पैराग्राफ है। एनालिटिकल पैराग्राफ चार्ट में आ सकता है, डाटा आउटलाइन, क्लोज टेबल, ठीक है, line figure, histogram, pie chart, कुछ भी आएगा वो तुम अच्छे से कर लोगे। और स्टूडेंट्स एक साथ में ना जाते जाते एक टिप देना चाहता हूँ थोड़ी सी, ठीक है। टिप ये है कि तुम्हें जो रीडिंग के लिए जो तुम्हें बेटा ना फिफ्टीन मिनट्स मिलते हैं ना, उनको तुम ना अच्छी तरह यूटिलाइज करना सीख लो। अब उनको कैसे यूटिलाइज करोगे? जब मान लो तुम्हारा इंग्लिश का पेपर है मंडे को, ठीक है, अब जो पंद्रह मिनट तुम्हें मिला ना, ये पंद्रह मिनट तुम किस पे दे दो? पैसेज पे दे दो। यही तो पढ़ लो पंद्रह मिनट में तुम, इनका फ़ायदा उठा लो। और पैसेज को ना बड़ा क्रिटिकल होके सोचना कि पैसेज जो है वैसे तो आसान थी, ट्वेल्थ की पैसेज आई थी आपके लेसन सी गुल से, ओके, जो आपने टेंथ में फ़र्स्ट फ़्लाइट पढ़ा है उसमें एक पैसेज आई थी दस नंबर की ट्वेल्थ वालों को। अब तुम्हें क्या आएगा वो तुम्हारी किस्मत है, लेकिन जो भी है तुम्हें क्रिटिकल होकर सोचना है। ऐसा नहीं करना, पैसेज को तीन बार, तीन बार, ओके, थ्री टाइम्स उसको पढ़ लो, रिपीट करो अच्छे से, अपने आंसर को मार्क करके रखो, अपने उन पॉइंट्स को हाईलाइट करके रखो, उसके बाद जाके पैसेज को अप्रोच करो। देखो मार्क मुफ़्त में नहीं मिलेगा, मार्क वही मिलेगा जो तुम करोगे। तुमने अच्छे से अटेम्प्ट किया, अच्छे से मिलेगा, ठीक है। ओवर कॉन्फिडेंट नहीं होना, ओवर थिंकिंग नहीं करनी, नेगेटिव थिंकिंग तो होना ही नहीं है कभी। बी पॉजिटिव, बी कॉन्फिडेंट कि हाँ भाई मैं, मैंने पढ़ा है, मैं कर लूँगा, ठीक है, अच्छे से करके आऊँगा, अच्छे से अप्रोच करूँगा। और ये जो पंद्रह मिनट है, बस इन पंद्रह मिनट को तुम यूटिलाइज करना सीख लो और पंद्रह मिनट ना पैसेज पे ही दे दो और अच्छे से जो भी तुम्हें लगता है अच्छे तरीके से करो, ठीक है। जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैंने ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ, जब भी मैं लेसन्स पढ़ाता था साथ में बता देता था कि ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। ट्वेल्थ में आज जो भी उनको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिले थे सेवेंटी टू एट्टी परसेंट उनको वो ही एज it is question आए हैं, ठीक है। तुम्हें ऑलरेडी बता चुका हूँ, टाइम मिला मैं एक तुम्हारे लिए फ्रेम कर लूँगा क्वेश्चन, नहीं मिला तो बता चुका हूँ, तुमने बुक पे मार्क किया होगा या वैसे लिखे हैं, डिस्कस किए हैं, उनको एक बार फिर से देख लेना। टिल then bye bye, अल्लाह हाफिज़।